जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका 120वां अध्याय और उसका पहला और दूसरा वचन। वचन कहता है, संकट के समय मैंने यहोवा को पुकारा और उसने मुझे उत्तर दिया। दूसरा वचन, हे यहोवा, झूठ बोलने वाले होठों से और छली जीभ से मेरे प्राणों को छुड़ा ले। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इस वचन के लिए। दोस्तों, ये वचन क्या कहता है, ये मुझे क्या बताता है? वचन बताता है कि संकट परमेश्वर ने नहीं बनाया है, चिंताएं परमेश्वर नहीं लेके आता है, आजमाइशों में परमेश्वर नहीं डालता है। यानी कि चिंताएं हमारी ओर से आती हैं, संकट हम पैदा करते हैं। इसलिए वो कहता है कि संकट के समय मैंने यहोवा को पुकारा और यहोवा ने मुझे उत्तर दिया। क्या उत्तर दिया परमेश्वर ने? ये उत्तर उसके दूसरे वचन में है और वो उत्तर बताता है कि परमेश्वर ने कहा कि अपने झूठ वाले, झूठ बोलने वाले होठों से और छली जीभ से मेरे प्राणों की रक्षा कर। यानी कि संकट जो, जो तेरे जीवन में आ रहा है, वो झूठ जब तू बोलता है तब संकट आता है, जब तू छल करता है तब संकट आता है, जब तू इस जीभ का गलत उपयोग करता है तो संकट आता है। परमेश्वर संकट लेकर नहीं आता है। दोस्तों, परमेश्वर ने हमें आजमाइशों के लिए नहीं बनाया, परमेश्वर ने हमें आशीष का कारण बनाया है। परमेश्वर चाहता है कि हम लोगों के लिए आशीष का कारण बने, हमारी जबान से वो शब्द निकले जो परमेश्वर की महिमा करे, जो परमेश्वर की स्तुति करे, परमेश्वर का गान करें। हालेलुया। इसीलिए नीति वचन 18 का 21 कहता है कि जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं, जो उनसे प्रेम रखते हैं वे उसका फल भोगेंगे। सुना आपने दोस्तों, वो उसका फल भोगेंगे। जब आप उस जीभ का सही सदुपयोग करेंगे, जब आप अपने होठों का सदुपयोग करेंगे, जब हम अपनी बुद्धि का सदुपयोग करेंगे तो हम फल भोगेंगे। हालेलुया। और वही अगर हम सही तरीके से उसका उपयोग नहीं करेंगे तो हमारे जीवन में कांटे आएंगे, हमारे रिश्तों में कांटे उग-, उगेंगे, हमारे रिश्ते खत्म हो जाते हैं हमारे बोलने से, हमारी जीभ के द्वारा, हमारे होठों के द्वारा हमारे रिश्तों में खटास आ जाती है। क्यों आती है? क्योंकि हम कुछ भी बिना सोचे परमेश्वर के आशीष के बिना बोलते हैं। दोस्तों बताइए, परमेश्वर कितना महान है। परमेश्वर ने अद्भुत तरीके से हमें बुद्धि दी और वो चाहता है कि हम अपने जीवन को, हम अपनी बुद्धि को, हम अपने होठों को, हम अपनी, अपनी जीभ को अच्छी तरीके से उपयोग में लाएं। हालेलुया। इसलिए याकूब की पत्री में 3 का 9 कहता है, इसी से हम अपने प्रभु और पिता की प्रशंसा करते हैं और इसी से हम मनुष्यों को शाप देते हैं जो परमेश्वर की समानता में बनाए गए हैं। दोस्तों सोचिए, इस जीभ को परमेश्वर ने उसकी स्तुति आराधना के लिए बनाया है, लेकिन हम उसी से श्राप देते हैं, उसी, उसी जीभ से हम दोष निकालते हैं, उसी से हम, हम लोगों के लिए घृणा का पात्र बनते हैं, उसी से हम लोगों की बुराई करते हैं। नहीं, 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 हमें ऐसा नहीं करना है। हमें परमेश्वर की ज्योति है, हम परमेश्वर के प्रतिरूप हैं, हम परमेश्वर के संतान हैं।
इसलिए हमें अपनी जीभ का उपयोग करना है। आप सोचिए, यीशु मसीह ने अपनी जीभ से कोई भी ऐसे शब्द नहीं निकाले। उन्होंने कभी भी ऐसा कुछ नहीं कहा जिस जिस बात से उन्हें रिग्रेट करना पड़े। उन्होंने हमेशा ही आशीष की बातें की हैं, उपदेश की बातें की हैं, हमें सुख दिया है अपने वचनों के द्वारा। इसलिए हमें भी लोगों को सुख देना है, आशीष का कारण बनना है। आइए दोस्तों, हम उस परमेश्वर पिता के सामने नतमस्तक होते हैं और प्रार्थना करते हैं। आइए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तेरे शब्द अद्भुत हैं, तेरे वचन अद्भुत हैं। हमें जो तूने जीभ दी है, वो अंग दिया है परमेश्वर, जिससे हम तेरी महिमा का उच्चारण करें, जिससे हम तेरी महिमा और स्तुति गाएं। परमेश्वर हमें शक्ति दे, हमें बुद्धि दे, ज्ञान दे, ताकि हम उस जीभ को अपने वश में कर सकें। हम कोई भी ऐसा शब्द ना बोले, हम कुछ भी ऐसा ना बोले जो किसी को दुख पहुंचाए। इस नहीं, नहीं परमेश्वर, हम लोगों के लिए आशीष का कारण बने, हम लोगों के जीवन में सुख बोएं, हम लोगों के जीवन में जीवन बोएं। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना अपने सुनी कबूल किए। मैंने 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 मैंने।